नमस्कार साथियो स्वागत आप सभी का नेक्स्ट फेम यूट्यूब चैनल में आज हम करने वाले हैं वरक्षिट नमबर 28 रिलेटिड है क्लास नाइन्थ के हिंदी से और यहां हम जिकर करेंगे सलीम अली का जटिल प्रानियों के लिए सलीम अली हमेशा एक पहेली बनी रहे गिरने वाली नीले कंट की गोरईया सारी जिन्दगी उन्हें खोज के लिए नए नए रास्तों की तरफ ले जाती रही जिन्दगी की उचायें में उनका विश्वास एक शण के लिए भी डिगा नहीं वो लॉरेंस की तरह नरसैगिक जिन्दगी का परतिरूप बन गए थ थे सलीम अली की प्रकृति को सुनिये में एक टापू बनने के बजाए अधा सागर बनकर उबरे थे सलीम अली ने अपने जीवन में पक्षियों के बारे में अत्याधिक खोज किये जिसके कारण वह एक सागर के समान है वह पक्षियों के बारे में तुरंत पहचान लेते थ दूर दूर तक उनकी निगाहें पक्षियों को ढूंटी रहती थी। जो लोग उनके ब्रह्मन शिल्षभाव और उनकी यायावरी से परिची थे। उन्हें महसूस होता था कि वो आज भी पक्षियों के सुराग में ही निकले हैं। और बस अभी गले में लंबी दूरबील लटकाए अपने खोज पूर नतीजों के साथ लोट आएंगे। जब तक वो नहीं लोटते क्या उन्हें गया हुआ माल लिया जाए। मेरी आखे नम हैं सलीम अली तुम लोटोगे ना। सलीम अली की दैथ के बाद लोग उनका इंतजार कर रहे हैं कि सलीम अली तुम कब आओगे। तो हम कोशनों को कर लेते हैं। पहला कोशन है कैसे प्राणियों के लिए सलीम अली एक पहली के समान है। तो किसने किया नीले कंड की एक गौरईया ने आप देख सकते हैं नीले कंड की एक गौरईया ने उन्हें हमेशा पक्षियों के बारे में जानने के लिए प्रेरित किया टापू बनने के बजाए अथा सागर बनना से क्या आश्ये हैं टापू क्योंकि सलीम अली ने एक पक्षी को नहीं खोजा सलीम अली दुनिया भर में भ्रहमन करते हैं और दुनिया भर के परतेख पक्षियो के बारे में जानना उनका सोभाव बन चुका था उनकी रूची बन चुकी थी इसलिए वै अथा सागर के समान है लेखक की आँखें नम क्यों हैं? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं? अब लेखक की आँखें नम क्यों हो गई? क्योंकि लेखक उनकी मृत्यू से समंधित बाते करता है सलीम अली अब इस दुनिया में नहीं रहें इसके कारण लेखक की आँखें नम हो चुकी है सो ये था फ्रेंड्स वर्क्षिट नंबर 28 जिसे हमने कम्प्रेटली सॉल्व कर लिया है और इसी तरीके से आप वर्क्षिट को सॉल्व किजिए पढ़ते रहिए साथ ही आप नेक्ट फिल्म चैनल को लाइक किजिए शेर किजिए सब्सक्राइब किजिए थैंक यू